हेलो एवरिवन आएम खुशी एंड आज का जो मारा टॉपिक है वो है नैशनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स मलब की राश्ट्रिया आपदा प्रतिकिरिया बल जिसे इन शॉर्ट हम एंडी आरेफ बोलते हैं एंडी आरेफ एक क्या है एंडी आरेफ एक ग्रूप है जो ह 2005 से रिलेटिड हमें एक वीडियो पहले ही अपलोड कर चुके हैं और इसके तहट आपना जो खतरनाक आपदा होती है उतना आपदा की जो स्थिति आती है और आपदा के जो विश्य शग्या है की प्रतिकिरिया के उदेश्या से किया गया है यह क्या कहना चाहता है कि जो य अधिकर्ण हो गया है और आपदा की स्थितियों को देखते हुआ हुआ है कि जो आपदा की स्थितियों आ रही है इनसे लोगों को बाहर को निकालेगा तो कौन निकालता है राश्ट्रिया आपदा पर अंपरतिकिरिया बल निकालती है इसके अंतरकत क्या हुआ हुआ है ए डिजास्टर मेनेजमेंट अथियोरिटी राश्ट्रिय आपदा प्रबंदन अधिकरन के अंदर भारत में एक अपेक्स बोडी बनाई गई है और अंडियम जो है अंडियम में जो है उसका जो अध्यक्ष होता है वो एक परधान मंत्री होता है मतलब कि जो प्राइम मिनिस्ट इन अंडियम की जो नोजवान होते हैं जो काम करते हैं सेना हो जो एक भी बहुए कि नुखसान होता है तो केंदर सरकार शशक्त्र बलों द्वारा केंद्री आपर ल्हएं प्रतिक और अर्थी बलों द्वारा शट्रृ Today आपदा पर स्रकार तो उसमें क्या होता है कि यह सहायता करने के लिए जिम्मेवार होते हैं जितने भी बल कहें गए हैं जितने भी फॉर्सिस हैं वह हमें सहायता प्रदान करेंगी और यह संचार हवा वे अन्य परी संपतियों जैसे की उपलब्ध है और अवशक है जो भी उपलब्ध होती है औ तो महानिर्देशक के रूप में उसको कहा जाता है, उसमें महानिर्देशक भोलते हैं, और जो NDRF के जो निर्देशक जर्नल होते हैं, जो डिरेक्टर जर्नल होते हैं, वो पुलिस, जो भारतिया पुलिस के संगठन हैं, उसके IPS अधिकारी होते हैं, ठीक है, और महानिर्दे और एक बज़ भी पहनते हैं इसकी रचना कैसे की गई है तो रचना में सबसे पहले यह होता है कि इसमें 12 बिटैलियन होते हैं जिसमें 3 जो होते हैं वो सीमा सुरक्षा बल के होते हैं और जो तीन होते हैं वो केंद्रिया रिजर्व पुलिस बल के होते हैं और जो दो होते हैं वो केंद्रिया आयोगिक सुरक्षा बल के होते हैं सेंट्रल इंडॉस्ट्रियल सेक्यॉरिटी फॉर्सिस CISF के होते हैं और जो दो होते हैं वो भारत तिबत सीमा पुलिस बल के होते हैं जैसे ITB-PF भोलते हैं जो दो होते हैं वो स्रस्थस्त्र सीमा बलके होते हैं SSB तो Superodo matter that's good कि प्रेंब हो जो यह है वो 12 हो गए total और जो यह है वो सारे च्रैब्री था ब्रिटरिम不多 यह चाछऊ का 12 जो ब्रेटेलियन कौनगोन होते हैं तो वहीं है और जो 18 जो सवें najat विश्य शग्ये होज होते हैं Afterwardsаюсь है जैसे हैं टैक्णीशन इसे होते हैं मेटिकल सहीं इसमें 45 कर्म कारे करम कारे करम्चारी शोंग में का कर्म का इसमें नेक्स जैसे कि चार्ट के थू कह रहे हैं कि जो अंडी आरेफ की फोर्शिस होती है वो असम में है और बीएस एफ का होता है सीपी एफ एंड इसमें अंडी एरेफ की सारी काईयां बताई गई हैं और ये किस-किस एरिया में किस-किस तरह की वीटालियन जो हमने वीटालियन ऊपर बात की थी कि कितने कितने होते हैं जैसे कि 3 सीमा सुरक्षा बलते दो केंद्रिया डिजर्व पुलिस बल थे दो भारत बल के थे तो वही हम कर रहे हैं कि इसमें जो भी किन-किन जगाओं पर कौन-कौन सी हिकाईया लगी है और क्या-क्या CPF है इसके ठीक है तो गुहाटी में है जो की BSF है BSF मतलब जो हमारा Board Security Force मतलब सीमा सुरक्षा बल जो था वो BSF एंड उसके बाद कलकत्ता में BSF है और कटक और अर्कौनम में CISF है ऐसे यह सारी आपको दे रखी है आप एक पर स्टडी कर लिजी इसको और नेक्स्ट जो है वो यह है यह अगर आप टोटल इसको करोगे यह चा कि भूमी का क्या है या जनादेश क्या है नेक्स्ट क्या है कि जो फस्ट कहता है इसका कि आपदाओं के दोरान विशेश प्रतिगिर्या जब भी कोई आपदा होती है तो वो special कुछ विशेश टाइप की रिस्पोंस देते हैं कुछ ने सेस्री एंजरूरी जो रिस्पोंस ह अंधरिया को होता है वो देते हैं जो एन्दान विश्ट के टीम होती है ऐसान आसन आपदाद जित्यों के दोरां सक्रीये तैनाती बहुत तुकरीयें जो काम करने गयाँ लिए टे足 वो पहुची है या नहीं पहुची है तो वो सारा कुछ उसकी भूमी का और जना देश में आता है नेक्ट क्या कहते हैं कि लगातार अपने सव्वय के प्रिशिक्षन और कोशल का उनियन करें मतलब कि उनकी जो ट्रेनिंग है या स्किल है उसको वो आप मास बढ़ा हैं वो उ उनके सामने एक ऐसी सिच्वेशन क्रियेट कर दी जाए न्डियर्फ के जो जवान होते हैं उनके सामने कि अगर कहीं आग लग गई है तो आग लग गई तो कैसे वो लोग उन लोगों को बचाएंगे जो लोग उसमें फसे हुए है तो मोग ड्रिल मतलब कि रियल में एक्स तो लोगों को सम्झा तेह तो आपको किस तरीके से वहां से बाहर निकलना है जाए उस तर चीज से निकलना है कैसे अपनेया बचाना है कैसे अप को ळू Register NDRF के जवान जो होते हैं वहाँ के लोकल कम्यूनिटी को समझाते हैं उन्हें भी प्रशिक्षिक्षन करते हैं थैंक्यू सो मच फॉर लेसर में वेरी केरफुली यह दोनों ही टॉपिक्स जो थे लाइक माई वीडियो अगर आपको पसंद आई है और सब्सक्राइब माई चैनल दोन्ट फरगेट तो शेर दिस वीडियो विद यूर फ्रेंड्स अगर आपको कोई प्रॉब्लम है कोई डाउट है तो आप कोश्चिन करके पूछ सकते हैं और कोई भी क्वाईरी रहती है तो पूच लेजी थैंक यू सूमच